केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा आयोजित की गई KVS PRT, टीजीटी, पीजीटी के साथ साथ जितनी भी भर्ती प्रक्रिया चलाई जा रही थी, सब विवादों के घेरे में और एक तरीके से धांधली की भेंट चढ़ती हुई नजर आ रही है। जब परीक्षा ऑनलाइन मोड में हो रही थी तभी से ये विवाद उठा था कि जो कंपनी को ठेका दिया गया वो परीक्षा कराने में सक्षम ही नहीं थी। एक जगह पर जहां पर सेंटर बनाए गए थे वहां से हजारों सैकड़ों किलोमीटर दूर बैठा अभ्यर्थी भी पेपर सॉल्व कर पा रहा था रिमोट पर एक्सेस लेकर के। तो ये सीधे तौर पर उस ऑनलाइन परीक्षा कराने वाली एजेंसी की फॉल्ट के तौर पर देखा जाएगा, लेकिन आयोग के हाथ में जो कुछ भी था उसे भी आयोग सही ढंग से नहीं निभा पा रहा है, जिसकी वजह से केवीएस के द्वारा आयोजित की गई 2022-23 की पूरी भर्ती प्रक्रिया, चाहे किसी भी पोस्ट की बात कर ले, वो अपने आप में एक विवादों के घेरे में फंसती जा रही है। स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख पा रहे होंगे, रिमोट पर सिस्टम लेकर के केवीएस टीजीटी का पेपर सॉल्व कराते पांच युवक गिरफ्तार। ये टीजीटी का आर्टिकल आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से पीआरटी में भी और इसी प्रकार से अन्य पोस्ट के लिए भी धांधली हुए थे और एक सेंटर पर से सैकड़ों किलोमीटर दूर बैठा अभ्यर्थी उस पेपर को सॉल्व कर रहा था। ये पूरी तरीके से ये जो कंपनी ठेका ली थी ऑनलाइन परीक्षा कराने के लिए, उसकी विफलता के तौर पर देखा जाएगा कि आज जब हम लोग 21वीं सदी में टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं तो क्या इस प्रकार का सॉफ्टवेयर नहीं बनाया जा सकता था जो कि अगर दूसरा सिस्टम उसमें ओपन किया जा रहा है या फिर रिमोट पर एक्सेस लिया जा रहा है तो ऑटोमेटिक वो सिस्टम लॉक हो जाए और उसका जो भी कैंडिडेट लॉगिन है उस पेपर को सॉल्व करने के लिए वो ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाए, ताकि पकड़ में आए कि हाँ ये सभी चीज़ें हो रही थी। तो ये पूरी तरीके से जो भी कंपनी ने ठेका लिया था उसकी विफलता के तौर पर दर्शाता है और साथ ही साथ केवीएस पर भी एक धब्बा लगाता है कि वो ऐसी कंपनी को ठेका दी थी जो कि गलत तरीके से इस प्रकार के मामले प्रकाश में आए हैं। इसके अलावा जो चीज़ें केवीएस के हाथ में हैं वो भी सही ढंग से नहीं हो पा रही हैं। चलिए, जो परीक्षा में धांधली हुई वो तो अलग बात है, लेकिन एटलीस्ट अब जो प्रक्रियाएं चल रही हैं उसमें तो कम से कम पारदर्शिता लाई जा सकती थी। आप लोग देख रहे होंगे KVS PRT की बात कर ले, टीजीटी की बात कर ले, पीजीटी की बात कर ले, जिस भी पोस्ट के लिए अभी तक इंटरव्यू का शेड्यूल जारी किया गया है उसमें कट ऑफ बताया ही नहीं जा रहा है कि फाइनल कट ऑफ कितना है, कितने कैंडिडेट वाले कट ऑफ वाले कैंडिडेट को कॉल किया जा रहा है। उसमें एक आध दस पाँच कैंडिडेट अगर इधर उधर से भी डाल दिया जाए तो किसी को क्या पता चल पा रहा है कि कितना कट ऑफ गया है और उस बंदे का कितना कट ऑफ है। ये तो पूरी तरीके से पारदर्शितापूर्ण परीक्षा, एक तरीके से भर्ती प्रक्रिया नहीं हो पा रही है। आप लोगों ने देखा होगा कि उत्तर प्रदेश की जो अभी उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में माननीय इलाहाबाद हाईकोर्ट ने, सिंगल बेंच ने जो चौथी लिस्ट थी अड़सठ सौ अभ्यर्थियों की, उसको रद्द करने के बाद से पुनः रिविजिट करने का आदेश दिया है। यानी कि और साथ ही साथ जो भी आयोग है, जैसे एससीईआरटी और पीएनपी की बात कर ले, तो उनको निर्देशित ये किया गया है कि सब कुछ आंकड़े पारदर्शी ढंग से दिखाया जाए कि कौन से अभ्यर्थी का एक तरीके से फाइनल गुणांक कितना था, कौन से अभ्यर्थी जो सिलेक्ट हुए हैं उनका क्या कैटेगरी था, ये सब कुछ डेटा दिखाने के लिए बोला गया। जितनी ज़्यादा आप डेटा को दिखाएंगे, चाहे वो कट ऑफ की बात कर लें, प्रत्येक बंदे का नंबर की बात कर लें, तो वो चीज़ें और सुचितापूर्ण तरीके से निकल करके आती हैं। और हाँ, कैंडिडेट के मन में ये विश्वास जाता है कि हाँ, जिस भर्ती प्रक्रिया में मैं शामिल हो रहा हूँ वो सुचितापूर्ण तरीके से हो रही है और कोई भी गलत कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट नहीं होगा। लेकिन जिस प्रकार से आंकड़े छुपाए जा रहे हैं, चाहे वो कट ऑफ की बात कर ली जाए या फिर कैंडिडेट के नंबर की बात कर ली जाए, जिस प्रकार से आंकड़े छुपाए जा रहे हैं, निश्चित तौर पर संदेह जरूर पैदा करता है अभ्यर्थियों के मन में। आपको क्या लगता है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।